जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों सुबह के चार बजे हैं और हम लोग शुरू कर रहे हैं लुईस का अम्ल क्षार सिद्धांत। आयनिक साम्यावस्था का ये अगला वीडियो है बच्चों। अम्ल क्षार सिद्धांत में हम लोग ये तीसरा वीडियो देख रहे हैं। पहले में हमने आर्नियस अम्ल सिद्धांत देखा था, दूसरे में हमने ब्रॉन्स्टेड का अम्ल क्षार सिद्धांत देखा था और आज हम लोग जानेंगे कि लुईस ने क्या बताया अम्ल और क्षार के बारे में। कोई भी अणु या आयन जो इलेक्ट्रॉन लेता है लुईस अम्ल तथा जो इलेक्ट्रॉन देता है लुईस क्षार कहलाता है। आपको ध्यान रखना है कि कोई भी पदार्थ का अणु या आयन जो इलेक्ट्रॉन ले रहा है वह लुईस अम्ल कहलाएगा, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है या देता है वह लुईस क्षार कहलाता है। सर समझ में नहीं आया, चिंता काहे करते हैं, अभी क्लियर कराता हूं एग्जाम्पल के साथ। बच्चों ये हमारे कुछ लुईस अम्ल के उदाहरण हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। H plus, A L C L three, A G plus, C U plus two, B F three, P C L five, S O three, Z N C L two, S I F four आदि। इनके अलावा और भी बहुत सारे हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे पदार्थों के कुछ तो अणु दिए हुए हैं। देखिए A L C L three, B F three ये अणु हैं, लेकिन कुछ हमको आयन भी मिले हैं जो लुईस अम्ल के उदाहरण हैं। बच्चों ये हमारे कुछ लुईस क्षार के उदाहरण हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। O H minus, N H three, P H three, C H three O H, C two H five O H, C two H five S H, C H three O C H three, C L minus, H minus आदि। क्लियर हुआ आपको? तो ये उदाहरण एग्जाम में पूछे जाते हैं कि भाई बताओ इनमें से कौन सा लुईस अम्ल है और कौन सा लुईस क्षार है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिंक आयन जो है वो अमोनिया के साथ क्रिया कर रहा है और यहाँ पर एक सॉल्ट बना रहा है। इसी प्रकार A L C L three जो है वो सी एल माइनस के साथ क्रिया करके बना रहा है A L C L four minus लवण। अब यहाँ पे एक सवाल है, ध्यान से देखिए कि ये हमारा धनायन है। धनायन बच्चों जहां पर भी आता है सामान्यतः वहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं इलेक्ट्रॉन ग्रहणी और यहां पे लिखता हूं इलेक्ट्रॉन दाता। स्पष्ट है आपको? तो बच्चों ये जो आप देख रहे हैं ऑरेंज इंक से ये इलेक्ट्रॉन अपना ये इसको दे देता है जिंक को, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन दाता बन जाता है अमोनिया, अर्थात लुईस क्षार। देखिए यहाँ पे अमोनिया था हमारा, और जो हमारा जिंक आयन है बच्चों वो बन जाता है हमारा इलेक्ट्रॉन ग्रहणी की यानी कि लुईस अम्ल। तो जिंक आयन ने इलेक्ट्रॉन लिए हैं अर्थात ये होगा हमारा लुईस अम्ल, और अमोनिया ने इलेक्ट्रॉन दिए हैं दाता है तो यह होगा लुईस क्षार। इसी प्रकार इस उदाहरण में देखिए A L C L three C L minus के साथ अभिक्रिया कर रहा है।
आप देख पा रहे हैं Cl माइनस जो है वो इलेक्ट्रॉन से परिपूर्ण है, इलेक्ट्रॉन धनी है ये, तो ये इलेक्ट्रॉन देता है AlCl3 को, क्योंकि एल्यूमिनियम का जो ऑक्टेट होता है अष्टक नियम का पालन नहीं करता है। एल्यूमिनियम के बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, आठ से कम होता है, बेदम होता है, तो इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना अष्टक पूरा करने के लिए। ये इलेक्ट्रॉन ग्रहणी है यहाँ पर, तो यह होगा लुईस अम्ल, और इलेक्ट्रॉन दाता बना है हमारा Cl माइनस, तो यह होगा लुईस क्षार। स्पष्ट है आपको, जो इलेक्ट्रॉन दाता होगा वह हमेशा लुईस क्षार होगा, परंतु जो इलेक्ट्रॉन ग्रहणी होगा वह हमेशा लुईस अम्ल होगा। आप जानते हैं लुईस अम्ल क्षार सिद्धांत की कमियां। इसके द्वारा अम्लों व क्षारों की सामर्थ्य का अध्ययन संभव नहीं है, जैसे C H three C O O minus व H S O four minus. बच्चों, इस लुईस अम्ल की दो मुख्य कमियां हैं। उसमें से पहली कमी ये है कि अगर आपको दो या दो से अधिक अम्ल या क्षार दे दिए जाएं तो आप उनको उनकी अम्लता व क्षारकता के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित नहीं कर सकते हैं, अर्थात आप ये नहीं बता सकते हैं कि उनमें से कौन सा प्रबल लुईस अम्ल होगा या कौन सा दुर्बल लुईस अम्ल होगा। इसी प्रकार क्षार भी अगर आपको दे दिए जाएं तो आप ये नहीं बता पाएंगे कि उनमें से कौन सा प्रबल लुईस क्षार है और कौन सा दुर्बल। जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे acetate ion C H three C O minus तथा H S O four minus bisulphate ऋणायन दिए गए हैं। ये दोनों इलेक्ट्रॉन से परिपूर्ण हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये देखिए इलेक्ट्रॉन है इनके पास, लेकिन समस्या ये है बच्चों कि आप ये नहीं बता सकते कि इन दोनों में से कौन सा प्रबल लुईस क्षार होगा। और दूसरा है बच्चों, प्रोटोनिक अम्लों की यह अम्लता की पुष्टि नहीं करता है। बच्चों आपको बताया कि लुईस अम्ल व क्षार सिद्धांत जो है वो इलेक्ट्रॉनों के आदान प्रदान पे निर्भर करता है, H प्लस पे या प्रोटॉन पे निर्भर नहीं करता। आपको पता है कि HCl जो होता है यह हमको H आयन और Cl माइनस देता है जब इसको जल में घोला जाता है। स्पष्ट है आपको। इसी प्रकार H2SO4 और एसिटिक अम्ल भी H आयन देते हैं। ये प्रोटोनिक अम्ल हैं क्योंकि ये प्रोटॉन यानी कि H प्लस प्रदान करते हैं जलीय विलयन में। लेकिन समस्या ये है कि यह HCl, H2SO4, acetic acid, nitric acid और भी बहुत सारे ऐसे अम्ल हैं, उनकी यह अम्लता की पुष्टि नहीं करता है, उनको ये अम्ल मानता ही नहीं है। क्यों नहीं मानता है सर? क्योंकि यह निर्भर करता है कि जब तक कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन देगा या नहीं लेगा तब तक आप नहीं बता सकते हैं कि वह लुईस अम्ल है या लुईस क्षार है। अर्थात ऐसे पदार्थ जो H प्लस देते हैं, लुईस अम्ल क्षार सिद्धांत उनको अम्ल नहीं मानता है, इनको हम लोग लुईस अम्ल नहीं कह सकते हैं। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो बच्चों आज हमने जाना लुईस अम्ल क्षार किसे कहते हैं और उसकी मुख्य कमियां।